आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मेंदू वड़ा, इडली, डोसा के साथ खाई जाने वाली एकदम स्वादिष्ट चटनी की रेसिपी। तो गाइस, चटनी तो हर तरीके से बनाई जाती है, लेकिन मैंने आज जो चटनी बनाई है ना, तो थोड़ा सा यूनिक स्टाइल में है, यानी कि इसका स्वाद जो है ना बिल्कुल अलग रहेगा। मैं हमेशा इसी तरीके से बनाती हूँ, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए है मूंगफली। तो मूंगफली को मैंने रोस्ट कर लिया है आसानी से। जब तक छिलका ना निकले ना तब तक ही हमें रोस्ट कर लेना है, ज़्यादा भुनना नहीं है। तो गाइस, ठंडे हो चुके हैं मूंगफली। साथ ही में हमने हरी मिर्च ली है यहाँ पे। तो गाइस, यहाँ पे मैं हरी मिर्च को फ्राई नहीं करूँगी, बस इसको उबाल आने देना है 5 मिनट के लिए, यानी कि थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए ना तब तक। तो गाइस, इससे क्या होता है, एक तो हमें मिर्ची भुनने में दिक्कत भी नहीं होती है, वरना मिर्ची भुनते भुनते हमें क्या हो जाता है कि मतलब ठसका <laughs> लग जाता है ना, ऐसे नहीं होगा। तो गाइस, मिर्ची तो उबल गई है। तो यहाँ पे देखिए, एक ग्लास से मैंने नाप लिया है मूंगफली को, और उसी ग्लास से आधा ग्लास फुटाना जो होता है ना वो लिया है मैंने। तो गाइस, इडली की रेसिपी भी मैंने अपलोड की है, वहाँ पे जाके आप चेक करिएगा। इसी ग्लास का मेजरमेंट लेके मैंने इडली बनाई है। 60 से 70 इडली बन जाएंगे 1 किलो के हिसाब से मैंने इडली की रेसिपी अपलोड की है, वहाँ पे जाके चेक करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो उबले हुए मिर्ची को भी हमें डाल देना है, और जो पानी था ना उसको बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, उसको भी हम इसी में यूज़ करेंगे। तो गाइस, इसको अच्छा सा पाउडर बना लेना है, और जो पानी था ना मिर्ची वाला, इसको भी हम डाल लेते हैं, क्योंकि इसमें भी तीखापन होता है। और गाइस, इसमें डालना है मेन इंग्रेडिएंट्स अभी 1 चम्मच चीनी डालना है, 1 चम्मच नमक, यानी कि स्वाद अनुसार 1 चम्मच जितना लग जाएगा नमक, इसलिए मैंने डाला है। अगर कम गिरेगा तो फिर से मैं ऐड करूँगी। और यहाँ पे डालना है नींबू का सत। तो गाइस, इससे क्या होता है, चटनी ख़राब भी नहीं होती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो चीनी, नींबू सल्ट ज़रूर डालिएगा, उससे ये चटनी जो है अच्छी बनेगी। तो गाइज़, यही मेरा सीक्रेट है चटनी बनाने का, उबली हुई मिर्ची, नींबू का सत और चीनी। तो गाइज़, यहाँ पे मैंने ठंडा पानी लिया है, ताकि हमारा जो मिक्सी ग्राइंडर का जो जार है ना, तो वो बिल्कुल भी गर्म ना हो या मशीन ख़राब ना हो, इसीलिए ठंडा पानी यूज़ करें। जब कभी भी आप ग्राइंडर में कुछ भी डालिए ना, तो गर्म पानी या नॉर्मल पानी यूज़ मत करिएगा, ठंडा पानी ले लीजिएगा फ्रिज का। तो गाइज़, यहाँ पे देखिए चटनी अच्छे से पीस गई है। तो गाइज़, मुझे अभी इतनी चटनी की ज़रूरत नहीं है, अभी बज रहे हैं 7 सुबह के, तो ये चटनी फिर से मैं 10 बजे बनाने वाली हूँ। कुछ मेहमान आने वाले हैं मेरे घर पे, तो थोड़ा सा निकाल के रख दूँगी इस तरीके से। आप भी एक ही बार इस तरीके से चटनी बनाकर 2 से 3 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। जब भी आपको चाहिए तब पानी को ऐड करके फिर से ग्राइंड करके उसको तड़का लगा लीजिएगा। तो डब्बा भर चटनी मैंने निकाल कर रख दी है। तो गाइस अपने हिसाब से, यानी कि आपको जैसे भी चाहिए चटनी, गाढ़ी या पतली, उसके हिसाब से पानी को ऐड करिएगा, फिर से ग्राइंड कर लीजिएगा। तो गाइस मुझे पतली ही चाहिए क्योंकि मैं सांभर भी बनाने वाली हूँ। तो थोड़ा सा पानी डालकर इस तरीके से मैंने चटनी को फिर से ग्राइंड कर लिया। आप देख सकते हो चटनी दिखने में भी बहुत अच्छी दिख रही है, थोड़ी सी ग्रीनिश और पतली ही है।
तो गाइज़ मैंने यहाँ पे पतली इसीलिए बनाए हैं क्योंकि हमारे घर पे पतली चटनी ही इडली के साथ खाना पसंद करते हैं। अगर ये डोसा के साथ बनाई होती तो थोड़ा सा गाढ़ा रख देती। तो गाइज़ अब लगा लेते हैं इसको तड़का। तो यहाँ पे मैंने 3 से 4 चम्मच जितना तेल लिया है, इसमें सरसों और जीरा को डाल लेना है आधा आधा चम्मच। तो गाइस साथ ही में मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी उड़द दाल या चना दाल। तो गाइस इससे क्या होता है कि चटनी में बहुत अच्छा स्वाद आता है। चना दाल या उड़द दाल ज़रूर यूज़ करिएगा, आधा चम्मच जितना, आप चाहे तो 1 चम्मच भी ऐड कर सकते हो। तो गाइस थोड़ा सा चटकने देना है सरसों और जीरा को, बाद में हम डालेंगे उड़द दाल। तो थोड़ा सा फ्राई हो जाए ना, बस थोड़ा सा ही करना है, ज़्यादा मतलब काला नहीं बनाना है इसको, दाल को। तो साथ ही में मैंने यहाँ पे लाल मिर्च भी तोड़कर ले लिए है, उसको भी डालूंगी क्योंकि तड़का में लाल मिर्च जो होती है ना सूखी हुई, उससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो गाइस 3 से 4 मिर्च को मैंने तोड़ लिया है, तो उसको भी ऐड कर दूँगी इस तरीके से। साथ ही में आपको हरी मिर्च को भी ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं कर रही हूँ। और 8 से 10 करी पत्ता, तो इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है और चटनी में डाल देना है, यानी कि तड़का दे देना है चटनी को। तुरंत ही कुछ सेकंड के लिए इस तरीके से ढककर रख दीजिएगा, बहुत अच्छी स्मेल आएगी। तो गाइस हमारी चटनी जो है बन करके रेडी है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। इसमें जो नींबू सत और चीनी का यूज़ करा है ना, इसके लिए चटनी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। साथ ही में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हरा धनिया। तो गाइस हरा धनिया जो है ना, मतलब ऊपर से ही डालना है चटनी में, अगर डालोगे ना तो चटनी का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे हमारी चटनी जो है बन करके रेडी है। और इडली की रेसिपी भी मैंने ऑलरेडी अपलोड की हुई है, चावल के साथ भी इडली रवा के साथ भी, दोनों लिंक
दिए हुए हैं, तो जाके आप चेक करिएगा। साथ ही में मेंदू वड़ा की रेसिपी और मैसूर बोंडा की रेसिपीज़ भी मेरे चैनल पे है। सारे जो भी टिफ़िन वाले लिंक्स हैं ना, तो रेसिपीज़ है ना, उसके सारे लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, प्लीज़ जाके चेक करिएगा। और यहाँ पे देखिए इडली भी कितनी सॉफ्ट बनी है ना। तो गाइस आज की ये मेरी चटनी की रेसिपी आप सभी को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में ज़रूर शेयर करिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।